है लो श्टून्स तो आज सेदे हम सीखने वाले स्टेटिक का एक चेप्टर फर्स चेप्टर जिसका नाम है लिमीट लग्स तो इस चेप्टर में बहुत साइड डिफेंट डैक के सम्से तो आज मैं एक टॉपिक के समसाले के लिए खलाना वाला हूँ और वो मैं एक्सेस के सम्स लेने वालो जो मैं स्टार्टिंग से स्टार्ट करने और आज बहुत से सम्स में आपको सॉल करके दिखाऊंगा तो मैं आज जो फेक्टोरियल के सम्स होते हैं जो अवेवे वाले सम्स होते हैं वो आज में सॉल करके आपको दिखाऊंगा तो स्टा तो find the value of the following, तो question number 9, okay, x raise to 3, x plus 3 upon x minus 2, तो दीखे, solve करना है कोई जादा है, इसमें को रूल सूर्स अप्लाई करना ही जो एकदम simple basic होता है, दीखे, गर मैं आप जहां तर के एकदम short में आपको समझाऊंगा, x raise to 3, limit, equation यह, x plus 7 upon x minus 2, तो इसमें क्या जादा है, जो solution possible होता है, जो solution हमें करना होता है, जिससे कुछी भी करके cut हो जाए, और उसके बाद हम value जो बोला के x की limit, वो में आप put on कर देगे, लेकिन यहां देगे कोई solution possible ही नहीं है, यह बना 10 answer है, next question, question number 10, x 10 to 4, x square minus 3x minus 4 upon x square minus 2x minus 8, तो इस type का sums को, आवे-वे type का sums बोलते हैं, जिसमें pattern क्या होती है, यहां पर a मिली value होगी, x square होता है, plus b, again को value होगी, उसके देगे x होता है, plus c, means constant value, लेकि अगे डिजिट value होता है, यह होता है, आवे-वे का स्वरू, right, जिससे हमको पता चलता है कि इस type का sums में, वो आपको आँचा लाना होता है, तो दो को sums में कैसे अप्लाई करेंगी, तो यह 4 into 1, तो 4 यह आएगा, और middle में कितना दिया गया है, 3, और पीछी का sign आपको always check out करनेगा, क्या दिया गया है, minus sign दिया गया है, तो 4 का ऐसा multiply करना है, कि minus करने पर कितना मिले हमें, 3 मिले, और into करने पर कितना मिले, 4 मिले, तो 2 factor ले आएगा, 4 into 1, 4 आता है, और 4 minus 1 करने पर कितना आता है, 3 आता, तो कौनसे दो factor हुए, 4 and 1, please समद लीजिए, क्या करना होता है, first और last का into करना रहता है, और मिडल की value उमें लाना रहता है और last वाला sign देखने का 4 into 1 4 हुआ minus करने पर कितना आना चाहिए 3 आना चाहिए 4 का ऐसा factor करना है into करने पर 4 है और वही 2 factor को minus करने पर कितना आना चाहिए 3 आना चाहिए तो मिल के हम 4 end वद तो आप minus 3 x की जगह में क्या रखना है 4 और 1 रखना होगा तो x square पहला sign minus पर minus ही रखना है अब पहले 2 value रखने की बड़ी value 4 तो यह आएगा 4 x second जो होगा यह minus है और हमको minus करने पर 3 लाना है तो second क्या हो जाएगा opposite plus आएगा plus sign आएगा 1 x last minus 4 ऐसा कैसा मतलब minus 3 x की जगह minus 4 x plus x आगया अपने में सैम करेंगे process 8 minus करने पर कितना आना जी 2 आना जी 8 का ऐसा multiply करें कि minus करने पर कितना मिले मैं 2 मिले 4 x 2 8 भी होता है 4 minus 2 2 भी होता है तो 4 और 2 यह दो factor मिलेंगे हमे जिसका 2 करने पर 8 आएगा और 4 minus 2 करने पर कितना मिलेगा 2 मिलेगा तो मिले में रख देंगे 1 x square minus sign तो minus से लिखना रहेगा अब यह 4 पहले बड़ा value लिखनेगा 4 x अब minus करने पर आना है तो पहला minus से तो second का रखना पड़ेगा plus रखना पड़ेगा plus 2 x और last minus 8 sent to 7 अब किया करना है common का process करना है यहाँ पर first 2 देखनेगा दो वाले value में common finder करनेगा और last की 2 में common finder करनेगा तो यहाँ पर common में कौन आएगा x आएगा x common आएगा तो यहाँ पर x square में से x रहे जाएगा minus 4 x में से 4 रहे जाएगा second वाले में बाहर प्लस का sign तो प्लस लिख दे लेगा यहाँ पर कुछ भी common यह तो 1 लिखा जा सकता है x minus 4 ऐसा का ऐसा sent to 7 नीचे करेंगे first की 2 value में common देखना है तो x square minus 4 x में common क्या है x है तो क्या बचएगा x minus 4 plus तो plus 2 x minus 8 इनमें common क्या रहेगा common रहेगा 2 रहेगा तो क्या बचएगा x minus 4 रहेगा अब क्या करना है जो हमने इम ब्रेकेट में जो common निकला है उसको one time लिख देना और दुनों same ही होगा देखिए x minus 4 x minus 4 same ही है तो one time लिख देना है x minus 4 and second x plus 1 ना ब्रेकेट बन जाएगा x plus 1 अब पॉन में सेम करना ही जो common निकला उसको one time लिख दीजिए x minus 4 और new बाल आवज जाएगा x plus 2 अब यहां पर always कुतना कुस्तों कट होगा तो देखिए आपर x minus 4 x minus 4 यह क्या होगा? कट होगा बाकी value जो लिख देंगे x plus 1 and x plus 2 अब हम जो value रखनी है कितनी रखनी x की? 4 रखना है, right? तो जहां पर x आप 4 रख देंगे 4 plus 1 4 plus 2 तो 4 plus 1 5 4 plus 2 6 यह अपना होगा final answer तो यह होगा solve answer जे कोट करते हैं 5 by 6 एक कॉस्ट प्रेटिस करते हैं जो भी same process का दिया गया question number 11 तो देखिए कि अब भी एक बार और अच्प्रेटिस करेंगे central samson दिया गया question number 11 दिया गया x square plus x minus 2 x square plus 2 x minus 3 तो देखना कैसे सार्व करना है x 10 to 1 limit x square plus x minus 2 upon x square plus 2 x minus 3 क्या करना always जाता है first and last digit का into करना है तो 1 into 2 2 रहेगा और last one ascending ना minus करने पर कितना चाहिए 1 चाहिए तो 2 का ऐसा factor करना है जिसमें into करने पर 2 मिले और minus करने पर 1 मिले तो 2 into 1 2 होता है और 2 minus 1 1 होता है तो 2 factor मिलेगे 2 and 1 जिनका into करने पर 2 मिलेगा और minus करने पर 1 मिलेगा तो अब क्या करना है जो plus x की जगह क्या आजाएगा 2 and 1 आजाएगा तो कैसे लिखना है x square पहला sign जो रहेगा वह लिखना है plus to plus और पहले big value लिखना है यह 2 है तो 2 x बन जाएगा और second minus करने पर आणा तो पहला plus है तो second opposite रहेगा minus sign रहेगा minus x और last बना सेंपर सेंप minus 2 first और last सेंपर लिख देनेगा यहोगा सौल अम निचीक बात कर तो 3 and 1 3 होगा minus करने पर कितना आना चाहिए 2 आना चाहिए 3 का multi ऐसी कोई 2 value जिसका into करने पर 3 आए और minus करने पर कितना आना चाहिए 2 आना चाहिए तो 3 into 1 3 और 3 minus 1 बराबर 2 आएग ना तो हमारे लिए कौन सा होगया factor 3 and 1 तो plus 2x रहेगा 3 and 1 तो लिखना कैसे पहले x सेंपर सेंपर साहिए plus तो plus पहले 3 आएगा 3x अब minus करने पर चाहिए तो second हमको value चेंज करना बढ़ा है plus sign है तो क्या हो जाएगा minus sign हो जाएगा 1x और last का minus 3 सेंपर सेंपर सेंप अब क्या करना रहेगा first 2 और second last 2 इन दोनों के बिटिन क्या रिखनेगा आपको common तो x square plus 2x इसमें common क्या है हमारे पास x आजाएगा तो x common निकला तो क्या बचेगा x square में से x बचेगा और 2x में से 2 बचेगा minus then minus common कुछ भी नहीं तो 1 तो निकाल दी सकते है अब यहाँ पर x बाहर minus sign होने की वज़े से अंदर का sign चेंज होएगा जो minus है वो प्लस हो जाएगा plus 2 same अब नीचे process करेंगे x square plus 3x इसमें common दीखेंगे तो क्या आजाएगा x आजाएगा तो क्या बचेगा x square में से x और 3x में से 3 minus तो minus common कुछ नहीं तो 1 निकाल लेंगे x अगें बाहर minus sign है यहाँ का sign चेंज होएगा minus का plus हो जाएगा plus 3 अब क्या करना है जो common निकला है वो always same to same होगा x plus 2 x plus 2 cos same to same है उसे one time लिख देना है ओके and next यह x और यह minus 1 यह new pair बन जाएगा x minus 1 same है यहाँ पर x plus 3 x plus 2 same है इसको one time लिख देना है और new बना pair बन जाएगा x minus 1 आपके आपको always कुतना कुस्टों cut होने ही चाहिए तब ही हमारा right है वह x minus 1 x minus 1 totally cut हो गया बाकी जो digit बजा जो value लिख देना है x plus 2 and up one में x plus 3 अब आपको solid लिख देना है x is equal to 1 लख देना है यह हो गया 3 by 4 तो यह हो गया sums यहाँ पर इस टाइप के अभी होगी के sum हमें solve करने रहेंगे तो एक और sum से ज़ता हूँ जो थोड़ा different हो एकदम different हो उसके बाद next video में मैं awesome solve करूँगा तो question में 22 ले जावारा जो एकदम different position form में दिया गया है आपर 2 है plus 5 5 के upon में 6 plus 7 by x दिया है तो देखो इसको solve कर से करना है इस type of sums है यह भी बहुत important sums है 22 लिखा गया x 10 to 0 limit दिया गया है 2 plus 5 upon 6 plus 7 upon x तो देखी इस sums को कैसे solve करना चाहिए तो पहले जो upon में दीख रहा है आपको value पहले इससे solve करेंगे तो सबसे पहले क्या करना है देखो 5 upon यह जो इसका solution कैसा होगा यह 6 और यह x 6 और x का क्या होगा cross में multiplication हो जाएगा 6 x हो जाएगा और plus किसके साथ हो जाएगा 7 plus 7 upon में क्या जाएगा x आजाएगा अब क्या करना है कि यह upon के upon में जो है x वो 5 के into में चला जाएगा तो 2 plus जो upon में x है वो into में चला जाएगा 5 x upon में जो है वही देगा 6 x plus 7 अब इसका अभी भी perfect जो form गवा नहीं है तो 6 plus 7 का into किसे करेंगे 2 से करेंगे तो पहले 6 x का 2 से into करेंगे तो कितना हो जाएगा 12 x अगें प्लस तो प्लस 7 का भी 2 से into करेंगे तो 14 हो जाएगा प्लस तो कौन है 5 x तो 77 हो डिटन दाम तो करेंगे लिना upon में क्या है भई 6 x plus 7 अब यसे sort कर देंगे 12 x plus 5 x तो यह हो जाएगा 17 x plus 14 upon में 6 x plus 7 तो अभी कुछ करते हैं को solution possible नहीं है तो हम directly x की value रख सकते है तो x की value के लिए क्लिए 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 जीरो रखना है तो जहाँ पर x है वहाँ पर 0 17 x is a 0 प्लस 14 ओके यहाँ पर upon में 6 x is a 0 प्लस 7 तो यह complete 0 चुगा है only 14 नहेगा यह भी जिल हो गया only 7 नहेगा तो 14 divided by 7 कितना असर आजाएगा 2 आजाएगा लेस्ट चेक आउट करते हैं इसका अंसर इसका अंसर देया गया 2 तो यह होगा संसर कमेट को आज की वीडियो को यहीं पर रखते next वीडियो को अप्लोड soon possible होगा अब ऐसे अप्लोड हो जाएगा जिसमें मैं आपको रूट वाले सबस्टॉब कराने वाला हूँ तो वीडियो समझ में आज़ों से लाइक जो कीज़ेगा और चैनल को सबस्टाइब जरू कीज़ेगा आने वाले वीडियो को देखने के लिए और कोई क्यारी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा थैंक्यू